केंद्र सरकार ने देश की आर्थिक स्थिति को पटरी पर लाने के लिए बीस लाख करोड़ राहत पैकेज की घोषणा की। इसमें लघु उद्योगों को राहत देने की बात कही गई है। Surat के मुख्य उद्योग डायमंड और कपड़ा से जुड़े लोगों ने कहा कि यदि सरकार सही ढंग से अमलीकरण करेगी तो इसका फायदा लघु उद्योग को मिलेगा।
वर्किंग कैपिटल की बहुत ज़रूरत थी, बैंक के फाइनेंस नहीं मिल रहा था, शायद ये पैकेज के कारण बैंक बैंक में से फाइनेंस मिलेगा और वर्किंग कैपिटल की जो ज़रूरत थी, खास करके अभी जो लाइट बिल भरना है, मेंटेनेंस करना है, वर्कर को पगार देना है, ये सब इसमें से मेरे हिसाब से ये वर्किंग कैपिटल आ, मिलने के कारण ये प्रश्न उसका हल हो जाएगा। मेन मेन प्रश्न वही है। सरकार ने बहुत मेहनत अच्छी है, सरकार ने पैकेज भी बहुत अच्छा डिक्लेयर किया, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो एजेंसी करने वाली है उन इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी के पर पूरा मदार है। मेरा ऐसा सुझाव है कि इस पे एक मॉनिटरिंग कमेटी बनाई जाए कि जैसे कोई लेबर डिपार्टमेंट के माध्यम से लेबर को जो पैसा देने की ज़रूरत रहती है और लेबर इंस्पेक्टर फैक्ट्री पर जाके खुद उसको डराता है, धमकाता है, फॉलोअप लेता है, इसी तरह एक मॉनिटरिंग कमेटी के माध्यम से आज कितनी बैंक ने कितने एम एस एम ई सेक्टर को फाइनेंस दिया है वो उसका मॉनिटरिंग होना चाहिए, तो ही ये स्कीम रूट तक जाएगी।
Surat डायमंड और कपड़ा उद्योग का हब है। डायमंड का कारोबार अधिकतर विदेश में होता है, जबकि कपड़ा का कारोबार अधिकतर देश में होता है। कपड़ा उद्योग से जुड़े कई प्रश्न पहले से ही पेंडिंग चल रहे हैं। एम एस एम ई को कम से कम छह लाख करोड़ देना चाहिए था। सरकार ने पहले से ही उन्हें सब्सिडी की रकम नहीं दी है और छह सौ पचास करोड़ रुपए इनपुट क्रेडिट रकम भी बाकी है। तो सरकार पर कपड़ा उद्योग कैसे भरोसा करे?
अभी ये घोषणा तो की गई है बीस लाख करोड़ की, लेकिन जो इसका विवरण होना चाहिए, इसका नोटिफिकेशन किस तरह से क्लेरिफिकेशन होना चाहिए वो नहीं हुआ है। फिलहाल जो एम एस एम ई की बात करें तो तीन लाख करोड़ की जाहिरात की है, उसमें तीन लाख करोड़ जो है वो भी कम है, क्योंकि इस पूरे भारतवर्ष में चालीस परसेंट जो हिस्सा है वो एम एस एम ई का है, जो छोटे उद्योग, स्मॉल स्केल मीडियम उद्योग का है, तो उसको कम से कम छह लाख करोड़ देना चाहिए था। लेकिन फिर भी चलो तीन करोड़ को तो तीन करोड़, लेकिन उसका कोई क्लेरिफिकेशन नहीं दिया है। उसके लिए हम दुविधा में है कि पहले इस उद्योग को कैसे आप बांटोगे, किस किस कैटेगरी में आप उसको दोगे।
सरकार के एम एस एम ई पैकेज से राहत की आस जरूर नजर आ रही है। Surat से संजय सिंह राठौड़ की रिपोर्ट, gujarat tak.